जय हिंद। आज हम पढ़ने वाले हैं Eid ul fitr पर आसान शब्दों में निबंध। तो आइए शुरू करते हैं। भारत को अक्सर त्योहारों का देश कहकर पुकारा जाता है, क्योंकि यहाँ अलग-अलग सभ्यता, धर्म और संस्कृति से जुड़े लोग रहते हैं, जो इसे विभिन्न त्योहारों का गढ़ बनाता है। भारत एक धर्मनिरपेक्ष देश है, इसी कारण यहाँ वर्ष में विभिन्न तरह के त्यौहार मनाए जाते हैं। ये त्यौहार भारत की अखंडता, प्रभुत्व और भाईचारे का प्रतीक है। ईद का त्यौहार भारत के प्रमुख त्योहारों में से एक है। यह त्यौहार इस्लाम धर्म का एक पवित्र त्यौहार है। इसे ईद या रमज़ान ईद के नाम से जाना जाता है। रमज़ान महीने के दौरान मुस्लिम समाज के लोग सुबह से शाम तक उपवास रोज़ा रखते हैं और पवित्र कुरान पढ़ते हैं और अल्लाह से प्रार्थना करते हैं। ईद मूल रूप से भाईचारे को बढ़ावा देने वाला त्यौहार है। इस त्यौहार को सभी आपस में मिलते हैं और खुदा से सुख शांति और बरकत के लिए दुआएं मांगते हैं। पूरे विश्व में ईद की खुशी पूरे हर्षोल्लास के साथ मनाई जाती है। Eid ul fitr इस्लामी कैलेंडर के दसवें महीने शव्वाल के पहले दिन मनाया जाता है। इस्लामी कैलेंडर के सभी महीनों की तरह यह भी नए चांद के दिखने पर शुरू होता है। मक्का से मोहम्मद पैगंबर के प्रवास के बाद पवित्र शहर मदीना में Eid ul fitr का उत्सव शुरू हुआ। माना जाता है कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद ने बद्र की लड़ाई में जीत हासिल की थी। इसी जीत की खुशी में सबका मुंह मीठा करवाया था। इसी दिन को मीठी ईद या Eid ul fitr के रूप में मनाया जाता है। ईद के दिन मुसलमान पैसे, कपड़े, मिठाई, भोजन सहित कई तरह की चीज़ें दान करते हैं। दान को इस्लाम में ज़कात कहा जाता है। ईद पर ज़कात का खास महत्व है। रोज़े के दौरान भूखे रहने से लोगों को इस बात का एहसास हो जाता है कि एक भूखे और गरीब व्यक्ति का जीवन कैसा होता है।
यही कारण है कि ईद पर गरीब व्यक्ति को दान करने का विशेष महत्व है। मुस्लिम कल्याण कमेटी के प्रधान होशियार खान ने बताया कि कोई भी धर्म नफरत नहीं, प्यार सिखाता है। ईद का त्यौहार हमें आपस में मोहब्बत, प्यार और भाईचारा बनाने का संदेश देता है। दोस्तों, वीडियो कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।